इस लोगतंत्र के महापर्व में जो है वो पड़ चड़के हिस्सा लें लेकि हमारे लिए जो है ये जो मोदी की लहर है ये समस्त हिमाचल प्रदेश में है मोदी जी ने जो है इस बार कम से कम लगबग 200 रैलियां की हुई है लोगसभा चुनाव के आकरी चुरेंट का मतदान आज है इस बीच आपको बता दे हमाचल प्रदेश में लोगसभा चुनाव में होट सीच मंडी में आज वोट डाला जा रहा है और वहां की उमीदवार कंगना रनौत भी अपने मत का प्रयोग करने पहुँची थी और इसे गर्मी में भी लोग जम कर वोट कर रहे है इस बीच आपको बता दे कि भाच्पर प्रत्याशी कंगना रनौत ने अपना वोट डाल कर मंडी जुले के सरकागाट के जाहू के भांबला में मतदान किया है मतदान से पहले कंगना रनौत नी मीजे से बाच्वित करते हुए कहा कि पीए मोधी की सरकार एक बार फिर से केंदर में बनने जवा रही है देखे अभी अभी जो है मैंने जो है वोट दिया है और मेरी सबसे अपील है जो हमारा सबसे बड़ा सेमविधानिक अधिकार है इस लोगतंतर के महापर्व में जो है वो पर चड़के हिस्सा लें और आज ऐसा लगता है जैसे कोई उत्सब है हमारे सरका घाट में तो लग रहा है जैसे कोई उच्छब है इस लोगतंतर के महापर्व में जो है हिस्सा लें और हमें जो लोगतंतर का जो वरदान है ना जाने कितने लोगों का खून बहा ताकि हमें ये वोट करने का जो है अधिकार मिले तो इस अधिकार का फाइदा उठ यह तो बहुत ज़रूरत है देवी देफताओं का सब का अश्रवाद मिलना हमारे साथ ऐसे भी जब इन खिसी भी इलाके में जाता हूं तो देवी देफताओं का अश्रवाद लेते हैं और आज तो शुब शुब दिन है और बहुत अच्छा रिस्पॉंस पूरे मंडी संसद एक शेतर के 14 लाक लोगों की जीत होगी और मिलकर हम विकास कारियों को आगे लिए कर जाएंगे लेकिए हमारे लिए जो है ये जो मोदी की लहर है ये समस्त हिमाचल प्रदेश में हैं मोदी जी ने जो है इस बार कम से कम लगबग 200 रैलियां की हुई है दो महीने के छोटे से अंतराल में ना जाने 80-90 से जादा इंटरव्यू किये हुए हैं और उनका जो काम है वो पूरे भारत वर्ष में जो उसकी गैरेंटी है उनका लोहा जो है पूरा भारत वर्ष और हिमाचल प्रदेश भी मानता है तो हम जो है मोदी जी की सेना है और होई निवेदन है कि आप जादा से जादा लोग मद्दान करने आए युवा बजूर्गवान महीलाएं आपको यह अदिकार आपके समयधान में मिला है और उसका सही उप्योग करना यह हम सब का दायत वबनता है इसलिए मेरा सभी मद्दातों से निवेदन है कि शाम भी नहीं कर रहे हैं वो जब राजनेता भी नहीं थे जब कही न कई पॉलिटिक से बिलकुल नहीं जुड़े थे तब भी हम लोग उनके कितने चित्र देखते हैं यहां हिमाले की वादियों में वो नजाने कितने दशकों तक वो तपस्या करते रहे वो कितने दशकों तक ध्यान करते रहे अब इन लोगों को उनके ध्यान से दिक्कत है जो एक इनसान का जीवन शैली जीने का तरीका है वो इनसान अपनी जीवन शैली जीने का तरीका नहीं भूल सकता अगर वो जो है ध्यान करते हैं तो करते आए हैं अब भी करेंगे उसमें क्या पत्रूपार करा हमार साथ और देखते हैं पंजाबकेसरी.com